हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Xiaomi pad 6 इस सेल में लेने लायक है या नहीं। तो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं बिना आपका एक भी टाइम वेस्ट किए। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि एक साल के बाद, मुझे ये लिए हुए एक साल हो गया, एक साल के बाद भी क्या ये प्रोडक्ट वैल्यू फॉर मनी है या नहीं, क्योंकि जब ये लॉन्च हुआ था तो उस समय ये product one of the best tab माना जाता था। मैंने ये Xiaomi Pen second generation भी तुरंत परचेस किया था छः हज़ार रुपये का। तो इस वीडियो को दो पार्ट में बांटेंगे, एक गुड और एक बैड। तो मैं इसके पहले गुड पार्ट्स के बारे में बताता हूँ कि इसमें क्या मुझे सबसे बढ़िया लगा। तो भाई अगर मुझसे कोई इसके बेस्ट के बारे में पूछे कि मतलब मुझे एक साल यूज़ करते हुए इसमें सबसे बेस्ट क्या लगा, तो मैं कहूँगा इसका डिस्प्ले, क्योंकि इसका डिस्प्ले यार बहुत ज़्यादा ही बढ़िया है और साढ़े पाँच सौ निट्स की ब्राइटनेस है, एलसीडी पैनल है। लेकिन अगर इसके सामने कोई भी एमोलेड पैनल तुम रखोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि ये कोई आम एलसीडी नहीं है। इसकी जो पिक्सल डेंसिटी है ना वो बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से इसमें जो क्लियरिटी है वो बहुत कमाल की आती है। इसमें कोई भी वीडियो आप एचडीआर में देख सकते हैं। अगर कोई ये देख के टैबलेट खरीद रहा है कि मतलब उसमें उसे मीडिया कंजम्पशन जैसे नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम ये सब यूज़ करना है, तो ये टैबलेट उसके लिए सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये टैबलेट अभी सेल में ट्वेंटी टू, ट्वेंटी से ट्वेंटी टू थाउजेंड का मिल सकता है। ये eight two fifty six G B की मैं बात कर रहा हूँ। दूसरी सबसे अच्छी बात जो किसी भी टैबलेट में होनी चाहिए वो है इसकी बैटरी। इसमें वैसे तो साढ़े आठ हज़ार एम एच की बैटरी है और वो पूरे दिन नहीं, करीब करीब तीन से चार दिन तक चल जाती है। अगर आप अच्छे से चार पांच मूवी देखो तो भी दो तीन दिन चल जाएगी। तो उस मामले में बहुत अच्छा है ये टैब, बैटरी और डिस्प्ले दोनों इसके प्लस पॉइंट है। अब तीसरा पॉइंट ये है, कभी-कभी ये अच्छा भी हो जाता है, कोई-कोई गेम इसमें बहुत ज़्यादा बढ़िया चलता है। जैसे अगर आप बी जी एम आई खेलेंगे तो बहुत अच्छा चलेगा, लेकिन मैं उतना खेलता नहीं क्योंकि इसकी डिस्प्ले बहुत बड़ी है। तो गेमिंग के लिए भी इसमें एट सेवेंटी का प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी प्रोसेसर है, और वो गेमिंग के लिए सही है, सेवन नैनोमीटर पे बना हुआ है, तो मतलब उतना बहुत अच्छा गेमिंग करके दे देता है ये टैब। तो गेमिंग वाले भी इसको कंसिडर कर सकते हैं। अब आते हैं मेन बात में कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या है, कोई इसमें प्रॉब्लम है भी क्या फिर ये परफेक्ट टैब है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि ये परफेक्ट टैब है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें ये है। अब इसको अलग से परचेस करना पड़ता है, छः हज़ार, अभी फ़िलहाल सेल में पाँच हज़ार का आपको मिल जाएगा, लेकिन इसको अलग से परचेस करना पड़ता है। तो अगर आप नोट टेकिंग के लिए इसको परचेस कर रहे हैं तो आपको ये बहुत कॉस्टली भी पड़ सकता है। और इसमें जो इसका ऐप दिया हुआ है, तो अगर आप इसमें कुछ भी ड्रॉ करेंगे ना तो आपको लैग देखने को मिलेगा। तो ये इसके साथ इतना अच्छे से कैलिब्रेट नहीं हुआ है, फ़ोन में शायद पता ना चल रहा हो, बट इसमें लैग देखने को मिल रहा है थोड़ा सा। और अगर आप सोच रहे हो कि एक दो ऐप और इसमें मल्टी विंडो करके लिखें तो फिर थोड़ा और लैग होने लगता है। जैसे मैंने साइड में, मैं मान लीजिए यूट्यूब पे कोई लेक्चर देख रहा हूँ और फिर मुझे यहाँ पे नोट भी करना है, तो थोड़ा सा और लैग होने लगता है।
तो ये देखने को मिलता है अक्सर। और इसमें दो डिस्प्ले तक, मतलब मल्टीपल डिस्प्ले दो ही इसमें सपोर्ट करता है। तो तो ये इसकी थोड़ी सी एक प्रॉब्लम है। लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब नोट्स नहीं ले सकते हैं इसमें, जो भी बाहर से आप कोई भी कोई भी ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं और उससे आप बहुत अच्छे से नोट्स ले सकते हैं। मैंने फ्लेक्सिल करके एक ऐप डाला हुआ है, इसमें आप कोई सा भी खोल सकते हैं और इसमें अपना जो भी नोट्स लेना हो, जो भी कुछ मार्क करना हो, वो बड़ा स्मूथली चलता है। इसमें मान लीजिए हाईलाइट करना हो तो बहुत स्मूथली हो जाता है ये चीज़ें। तो अगर आप मतलब इस पर्पज़ से भी ले रहे हैं तो आपको डिसअपॉइंट नहीं होना पड़ेगा। बस ये है कि ये थोड़ा सा कॉस्टली है। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना कि इस बिग बिलियन डेज़ में इसको ख़रीद रहे हो या नहीं। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।